मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, तो मैं भी अगर बात करूँ अपनी, तो मैं भी अमेरिका या Canada की फ़ीस तो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता। आप कुछ चाइना की डिग्री को कुछ समझो ही ना यार, ये ऐसा नहीं है। और मुझे पता है कि मैं ये चीज़ें कैसे मैनेज करता हूँ। ये मेरे लिए बहुत मुश्किल पार्ट होता है मेरी लाइफ के अंदर। ये मेरी फैमिली जानती है या मैं जानता हूँ या मेरे करीबी दोस्त जानते हैं कि मैं कैसे इन चीज़ों को मैनेज करता हूँ। और ये डार्क सर्कल आपको जो नज़र आ रहे हैं ना, ये सिर्फ <laughs> इसी स्ट्रेस की वजह से है और मुझे यहाँ पर कोई दुख नहीं है, ठीक है। मैं अच्छी लाइफ गुजार रहा हूँ। चाइना के अंदर ये स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होती है कि यार मतलब हर टाइम यही डर लगा रहता है कि यार पकड़े ना जाएं, यार मतलब डिग्री ना कैंसिल हो जाए, यार ये ना हो जाए, यार वो ना हो जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। Welcome back to my YouTube channel, welcome back to another video. तो गाइस, आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा ये क्वेश्चन आ रहा था कि भाई एक वीडियो बनाया जाए जिसमें आप बताएं कि Study in China और study in USA, Canada, Australia और ये यूरोप की जो कंट्रीज़ आती हैं, इसमें क्या डिफरेंस है, हमें कहाँ पर जाकर स्टडी करनी चाहिए, और आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि आपने चाइना में स्टडी की है। और काफ़ी लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि आप चाइना में ऑलरेडी ग्रेजुएट हो चुके हैं और अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी होती Canada जाने की, अमेरिका जाने की, तो आप इनमें से कौन सी अपॉर्चुनिटी को गेन करें। तो आज की इस वीडियो में मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि मैंने चाइना में स्टडी किया और मेरे कुछ क्लासमेट ऐसे थे जो कि चाइना नहीं आए थे, वो Canada चले गए थे या Australia चले गए, तो उनका वहाँ पर स्टडी एक्सपीरियंस कैसा रहा है और मेरा चाइना में स्टडी एक्सपीरियंस कैसा रहा है। इस वीडियो में मैं 3 से 4 जो पॉइंट्स हैं ना उसको कवर करने की कोशिश करूँगा। फर्स्ट होगा स्टडी इन्वायरमेंट, चाइना में स्टडी इन्वायरमेंट कैसा होता है और दूसरी कंट्रीज़ में स्टडी इन्वायरमेंट कैसा होता है, ठीक है। और दूसरा होगा study cost, चाइना में study cost कितनी आती है और दूसरी कंट्रीज़ में study cost कितनी है, ठीक है। और तीसरा पॉइंट ये होगा कि ड्यूरिंग स्टडीज़ आपके पास part time jobs opportunities China में कैसी होती है और दूसरी कंट्रीज़ में कैसी होती है, ठीक है। और लास्ट पे हम करेंगे बात डिग्री वैल्यू की कि चाइना की डिग्री वैल्यू क्या है और दूसरी कंट्रीज़ की डिग्री वैल्यू क्या है जहाँ से आप ग्रेजुएट हो रहे हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपको रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो काइंडली सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं, 70 to 80% लोग ऐसे हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और वो वीडियोज़ देख रहे होते हैं। तो काइंडली आपका कुछ नहीं जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, hit the subscribe button, okay. और दूसरी रिक्वेस्ट मेरी आपको ये है कि आपने वीडियो को पूरा लाजमी देखना है, आपने ऐसे नहीं स्किप कर देना। आपको कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं वो समझ नहीं आते और फिर आप मुझे DM में पूछ रहे होते हो सेम क्वेश्चन ही, तो मैं आपके सारे क्वेश्चंस को बहुत डिटेल में जाके आंसर करूंगा, लेकिन आपने वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है। तो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं Study in China के बारे में। Study in China गाइस, आपको पता है कि चाइना इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री नहीं है, यहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज होती है और इंग्लिश लैंग्वेज इनकी सेकंड लैंग्वेज है, जैसे कि पाकिस्तान में हमारे पास भी उर्दू होती है और इंग्लिश होती है, ठीक है, लेकिन हमारी इंग्लिश इनसे काफ़ी ज़्यादा बेहतर होती है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ना स्टडी इन्वायरमेंट के बारे में, तो यहाँ पर चाइना के अंदर हमें सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास लैंग्वेज बैरियर होता है। अगर आपको चाइनीज़ लैंग्वेज आती है तो फिर आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप डायरेक्टली किसी भी टीचर के साथ, किसी भी स्टूडेंट के साथ अपना नॉलेज शेयर कर सकते हो, उनसे चीज़ें सीख सकते हो, उनको चीज़ें सिखा सकते हो। लेकिन अगर आपको चाइनीज़ लैंग्वेज नहीं आती ना, या उनको इंग्लिश लैंग्वेज अच्छे तरीके से नहीं आती, जैसा कि मेरी सिटी है बहुत छोटी सिटी में मैं आ गया था, यहाँ पर लोगों को ज़्यादा इंग्लिश नहीं आती थी, तो मेरे लिए ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ था। मुझे चाइनीज़ सीखनी पड़ी है, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। अगर मैंने कोई ज़्यादा चीज़ें सीखनी थी तो मुझे यहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज सीखनी पड़ी है। तो मैं आपको बताता हूँ, अगर आप चाइना में स्टडी कर रहे हो या आप किसी और कंट्री में स्टडी कर रहे हो, आपको सेल्फ स्टडी तो करनी पड़ेगी, क्योंकि प्रोफेसर आपको हर चीज़ नहीं बता सकता। यहाँ पर वो स्कूल वाला, हाई स्कूल वाला सीन नहीं होता। यूनिवर्सिटी लेवल में ये होता है कि आपने खुद चीज़ें सीखनी होती है। फॉर एग्जांपल टीचर ने आपको कुछ टिप्स दे दिए हैं, लेक्चर में आपको चीज़ें बता दी हैं कि ये ऐसा होता है, ये ऐसा। और आप ये सोच के चाइना मत आओ कि वहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज का बैरियर है हमारे पास, वहाँ पर हम यहाँ ठीक है एक लेवल तक लैंग्वेज बैरियर है, लेकिन अगर आपको लैंग्वेज आ गई है तो चाइना आपके लिए जन्नत है। और चाइना में जैसे कि लैब्स यहाँ पर हमें प्रोवाइड की जाती हैं, चाहे वो मेडिकल के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हों, चाहे किसी भी फील्ड के स्टूडेंट हो ना, यहाँ पर हमें बहुत अच्छी लैब्स प्रोवाइड की जाती हैं। हमसे एक्सपेरिमेंट करवाए जाते हैं, हमें कहा जाता है कि आप लैब में जाके स्टडी करो। और उसके अलावा हमें यहाँ पर लाइब्रेरी प्रोवाइड की जाती है, आप हर चीज़ यहाँ पर कर सकते हो जो भी आप करना चाहो। ये वो वाला सीन नहीं होता कि आपको सोचते रहो कि हमें लैंग्वेज नहीं आती तो हम चाइना में स्टडी कर ही नहीं सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत से लोगों के अंदर ये क्वेश्चन होता है कि आप चाइना जाएंगे तो वहाँ पर जाके हमें सिर्फ चाइनीज़ सीखनी पड़ेगी पहले, फिर ही स्टडी कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप इंग्लिश मेजर में स्टडी कर रहे हो तो आपको बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं होगी, आप ईजिली यहाँ पर स्टडी कर सकते हो। और यहाँ पर अगर हम बात करें दूसरी कंट्रीज़ में, जैसा कि Canada है, अमेरिका है और दूसरी जैसा कि Australia, वहाँ पर तो इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री, तो वहाँ पर कोई लैंग्वेज बैरियर नहीं होता और वहाँ पर जो प्रोफेसर्स की बात है वो आपको और अच्छे तरीके से समझ आ सकती है। लेकिन चाइना में उस लेवल तक आपको समझ नहीं आती जिस लेवल तक आप समझना चाहते हो। वहाँ पर आप चाइना में आपको खुद की स्ट्रगल ज़्यादा करनी पड़ती है। लेकिन जो दूसरी कंट्री जैसा कि Canada है, Australia, मेरे कुछ कज़न्स हैं, मेरे कुछ दोस्त हैं जो यहाँ पर Australia में पढ़ रहे हैं, Canada में पढ़ रहे हैं, तो उनके रिव्यूज़ कुछ इस तरह हैं कि भाई यहाँ पर भी हमें खुद ही स्टडी करनी पड़ती है। ये नहीं होता कि प्रोफेसर आपको घर बैठ के सारी चीज़ें समझाए, ठीक है। तो हमें वो कुछ चीज़ें हिंट दे देते हैं, कुछ टॉपिक्स, हाँ अगर हमें कोई हेल्प चाहिए होती है तो हम उनके पास अगर जाएँ वो हेल्प, अपनी हेल्प लेने के लिए, तो हाँ उनका जो वे ऑफ एक्सप्लेनेशन है, जो वे ऑफ एक्सप्लेनिंग है वो कुछ ज़्यादा बेहतर होता है चाइनीज़ के निस्बत, क्योंकि चाइनीज़ उस लेवल तक आपको जाके एक्सप्लेन नहीं कर सकते जिस तरह एक नॉर्मल नेटिव इंग्लिश टीचर जो है ना हमें समझा सकता है। तो ये आपने अपने ज़हन में लाजमी अपने ज़हन में ये चीज़ रखनी है कि भाई अगर आप चाइना में आ रहे हो ना तो थोड़ा सा लैंग्वेज बैरियर होगा। लेकिन अगर आप चाइना से हट के किसी और कंट्री में जा रहे हो जैसा कि Canada, अमेरिका, Australia है, वो इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है, वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होगी रिलेटेड टू स्टडी, तो वहाँ पर आप चीज़ों को और ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हो। अच्छा, अभी हम नेक्स्ट बात करते हैं कितने कॉस्ट आती है अगर हम चाइना में स्टडी करें या दूसरी कंट्रीज़ में करें। तो आपको पता है कि चाइना की करेंसी इतनी कोई हाई नहीं है। अगर यहाँ का एक RMB है तो पाकिस्तान का भी 40 है, ठीक है, 40 रुपीज़ हो तो यहाँ का एक RMB बनता है। तो यहाँ पर फीसें भी इतनी कोई ज़्यादा नहीं होती। मैक्सिमम अगर आप इंजीनियरिंग में पढ़ रहे हो तो 10,000 RMB से 12,000 RMB, 15,000 RMB maximum होती है इंजीनियरिंग के मेजर के लिए। लेकिन अगर आप MBBS कर रहे हो तो मैक्सिमम आपकी 40,000 होगी, 40,000 RMB fees होगी, और मिनिमम जो होगी वो होगी 20,000 RMB। 20,000 RMB भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको लेकिन वो लो रैंकिंग यूनिवर्सिटी होती है, आपको पता है। तो चाइना में स्टडी आप थोड़े सस्ते पैसे में कर लेते हो, इतनी ज़्यादा आपको खर्चे नहीं होते। और अगर आप एडमिशन लेते हो तो भी इतने ज़्यादा आपकी रिक्वायरमेंट्स नहीं होती कि आपके बैंक बैलेंस इतना होना चाहिए, आपके पास इतने पैसे होने चाहिए, आप यूनिवर्सिटी के ये करो वो करो, मतलब डॉलर्स वाला सीन नहीं ना होता हमारा, वो डॉलर के साथ तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है ना। तो चाइना में आप सस्ते पैसों में स्टडी कर सकते हो। और अगर हम कॉस्ट के बारे में बात करें स्टडी इन USA और Canada और Australia के बारे में, तो आपको पता है वहाँ पर फीसें कितनी ज़्यादा होती हैं और यूनिवर्सिटीज़ वहाँ पर स्कॉलरशिप भी इतनी ज़्यादा नहीं मिलती। चाइना में ये होता है कि आपको स्कॉलरशिप का भी कोई जुगाड़ लग सकता है, जैसे कि मास्टर्स में, PhD में चाइना बहुत ज़्यादा स्कॉलरशिप देता है। लेकिन दूसरी कंट्रीज़ में ये होता है कि आप सेल्फ पे जाते हो, वहाँ पर स्ट्रगल करते हो और मतलब काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाता है। हम जैसे कि हमारे मिडिल क्लास फैमिलीज़ वाले लोग होते हैं, वो तो मेरा ख्याल मतलब कि अमेरिका या Canada की फ़ीसें तो बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, तो मैं भी अगर बात करूँ अपनी, तो मैं भी अमेरिका या Canada की फ़ीस तो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता। तो मेरे पास जो ऑप्शन आती है वो चाइना आती है या कोई और जो लोकल कंट्रीज़ है जैसे कि यूक्रेन है, रशिया है, तो वहाँ की मैं फ़ीसें अफोर्ड कर सकता हूँ। तो अगर आप अब्रॉड स्टडी के बारे में सोच रहे हो तो आपने चाइना को लाजमी ऑप्शन में रखना है, क्योंकि चाइना में आप सस्ते पैसों में स्टडी कर सकते हो। और अगर आप USA और Canada या Australia की फ़ीसें अफोर्ड कर सकते हो तो आप लाजमी उधर जाओ, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, आपको वहाँ पर ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं चाइना की बनिस्बत। तो लिविंग कॉस्ट के बारे में अगर बात करें तो चाइना के अंदर लिविंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा चीप है। मतलब यहाँ पर अगर आप कंपेयर करें पाकिस्तान के अंदर तो मेरा ख्याल करीबन सेम ही रहेगा। यहाँ पर अगर हम बात करें 40,000 रुपीज़ से 50,000 रुपीज़ के अंदर आप अच्छी लाइफ गुजार सकते हो, अच्छी स्टैंडर्ड लाइफ गुजार सकते हो, अच्छा खाना खा सकते हो, अच्छे कपड़े पहन सकते हो, ठीक है। अगर हम बात करें लिविंग कॉस्ट इन USA और Canada या Australia के अंदर, तो वहाँ पर हमारे लिए ये होगा कि हमारे अगर हमने घर से पैसे मंगवाने हैं तो हमारे लिए अफोर्डेबल नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर अगर मिनिमम भी बात करना तो 2 लाख रुपया कहीं नहीं गया आपका, अगर आप वहाँ पर स्टडी करने के बारे में सोच लें, क्योंकि वहाँ पर एक्सपेंस ज़्यादा हैं, चीज़ें ज़्यादा एक्सपेंसिव है। लेकिन चाइना में चीज़ें बहुत ज़्यादा चीप होती हैं। मतलब पाकिस्तान और चाइना के जो रेट्स हैं ना अभी सब्जियों के या लोकल जो मतलब हम जैसे जो हमें चीज़ें चाहिए होती हैं वो सेम ही हैं। लेकिन पाकिस्तान को अगर हम USA के साथ कंपेयर करेंगे ना तो पहले तो हमारी करेंसी का बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है, और दूसरा ये है कि वहाँ पर चीज़ें ज़्यादा एक्सपेंसिव है पाकिस्तान की निस्बत। अभी हम बात करते हैं जो आपके ज़हन में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला जो क्वेश्चन होता है मेरे से, वो ये होता है कि जॉब्स, पार्ट टाइम जॉब्स, मतलब कि चाइना के अंदर और दूसरी कंट्रीज़ के अंदर क्या डिफरेंस है, यहाँ पर हम जॉब कर सकते हैं चाइना के अंदर या नहीं। जब हम स्टडी कर रहे होते हैं, जो हमारा स्टडी पीरियड होता है 4 से 5 साल, उसके अंदर हम जॉब्स कर सकते हैं पार्ट टाइम या नहीं कर सकते, या क्या कैसे पैसे कमाएँ, कैसे अपने खुद के एक्सपेंस को मैनेज करें। तो अभी मैं इसका आंसर देता हूँ कि अगर आप चाइना में आते हो, अगर आप पहले अपने आप के ज़हन में ये सोच लो, ये बात सोच लो कि चाइना कभी भी आपको पार्ट टाइम जॉब अलाउ नहीं करता। उसकी जो कंडीशंस हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। वहाँ पर यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब्स होती हैं, लेकिन 99.9999% जो होती हैं वो इलीगल होती हैं, और बाकी 0.001% जो जॉब्स हैं ना चाइना के अंदर पार्ट टाइम, वो कुछ कोई लीगल होंगी, लेकिन उनका तरीक़ाकार बहुत डिफरेंट होता है, बहुत डिफ़िकल्ट भी होता है। लेकिन आप कर सकते हो पार्ट टाइम जॉब्स, वो थोड़ा सा आपको पता है कि हम जैसे जुगाड़ लगा लेते हैं। तो आपने अपने ज़हन में ये बात लाजमी रखनी है कि चाइना में पार्ट टाइम जॉब्स अलाउ नहीं है। अगर आप ये सोच लेके आओगे ना तो आप चाइना में जॉब ढूंढ लोगे। अगर आप ये माइंड लेके आओगे मैंने चाइना में जॉब जाते ही जॉब ढूंढ लेनी है, जाते ही पार्ट टाइम जॉब ढूंढ लेनी है, तो आप बहुत ज़्यादा हर्ट हो सकते हो, आप बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकते हो, आप अपना टाइम वेस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपने ये सोचना है कि यार वहाँ पर जॉब अलाउ नहीं है लेकिन मैंने कोई ना कोई रास्ता निकालना है, कैसे रास्ता निकालना है, उसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ बनाई हुई हैं, आप जाके देख सकते हो मेरी वीडियोज़, जॉब कैसे करनी है। मैं खुद भी करता हूँ, बहुत से लोग करते हैं, लेकिन वो एक लीगल वे है, वो परमानेंटली नहीं होती जॉब, मैं आपको बार बार ये बता रहा हूँ, ठीक है। और अगर हम कंपेयर करें दूसरे USA को या Canada को या इंग्लैंड को या जो भी है Australia, वहाँ पर पार्ट टाइम जॉब्स हमें अलाउ होती हैं, कुछ घंटे होते हैं और वहाँ पर कुछ कैश जॉब भी हमें मिल जाती है जिसमें हमें अपने एक्सपेंस मैनेज करने में इतनी दिक्कत नहीं आती, इतनी परेशानी नहीं आती। लेकिन वो भी आपकी स्ट्रगल होती है। कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जैसे कि मेरे कज़न बता रहे होते हैं Australia से कि वहाँ पर वो कुछ लोग ऐसे पाकिस्तानी होते हैं माशाल्लाह से ज़्यादा, तो वहाँ जाके भी स्ट्रगल नहीं करते, कहते हैं कि जॉब हमारे पास चल के आए, हालांकि जॉब वहाँ पे अलाउ होती है तो फिर वहाँ पर भी वो जॉब नहीं करते, मतलब कि घर से पैसे मंगवाते हैं। तो ये डिपेंड ऑन your mind कि आपने कैसे पैसे कमाने हैं, ये आपकी स्ट्रगल है। आप दुनिया के किसी भी हिस्से में चले जाओ, आपकी खुद की स्ट्रगल है, आपने खुद ही जॉब ढूंढनी है, आपने खुद ही पैसा कमाना है। अगर आप घर पे बैठे रहोगे कि जॉब आपके पास चल के आएगी, तो चाहे आप USA में हो चाहे चाइना में हो, ऐसा पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। और यहाँ पर मैं आपको ये एक बात जो मोस्टली लोगों को नहीं पता वो मैं आपको यहाँ पर ऐड कर दूँगा कि भाई जो इलीगल जॉब की यहाँ पर टेंशन होती है ना, जो यहाँ पर प्रेशर होता है कि अभी पकड़े गए, जैसे फ़ौजी नहीं खड़ा होता गन लेके बॉर्डर पे, तो वही सीन होता है कि मतलब डर जो होता है, जो स्ट्रेस होती है ना पार्ट टाइम जॉब की चाइना के अंदर, वो मेरा नहीं ख्याल किसी और कंट्री के अंदर होगी। क्योंकि मैं वियतनाम गया हूँ, वहाँ पर मैंने स्टूडेंट्स से मिला हूँ, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं वहाँ पर, इंडियन ज़्यादा हैं स्टूडेंट्स, तो मैंने उनसे बातचीत की, वो कह रहे यहाँ पर मतलब हमें थोड़ी बहुत जॉब अलाउ है, तो यहाँ पर हमें स्ट्रेस नहीं होती इतनी ज़्यादा कि यार पकड़े ना जाएँ या डिग्री ना कैंसिल हो जाए। लेकिन चाइना के अंदर ये स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होती है कि यार मतलब हर टाइम यही डर लगा रहता है कि यार पकड़े ना जाएं, यार मतलब डिग्री ना कैंसिल हो जाए, यार ये ना हो जाए, यार वो ना हो जाए। लेकिन अगर आप ये स्ट्रेस से बचना चाहते हो और आपके पास पैसा है और आपके पास मतलब आप अफोर्ड कर सकते हो एक्सपेंस Canada के या Australia के या किसी भी और कंट्री के या इंग्लैंड के, तो भाई मेरा पर्सनली आपको यही मशवरा कि आप वहाँ जाओ, क्योंकि वहाँ पर आपको ये स्ट्रेस नहीं होगी और आप अच्छे से स्टडी भी कर सकते हो और अच्छे से जॉब भी कर सकते हो। लेकिन चाइना में ये होता है कि आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होती है आपको जॉब की, यार जॉब चले ना जाए, यार जॉब पकड़े ना जाए, तो ये आपको पता है यार मतलब ये स्ट्रेस यहाँ पर अगर होगी ना तो आप अच्छे से स्टडी भी नहीं कर सकोगे। कुछ लोग ऐसा होता है ना, वो फिर अच्छे से स्टडी भी नहीं कर सकते और अच्छे से जॉब भी नहीं कर सकते। और मुझे पता है कि मैं ये चीज़ें कैसे मैनेज करता हूँ, ये मेरे लिए बहुत मुश्किल पार्ट होता है मेरी लाइफ के अंदर। ये मेरी फैमिली जानती है या मैं जानता हूँ या मेरे करीबी दोस्त जानते हैं कि मैं कैसे इन चीज़ों को मैनेज करता हूँ। और ये डार्क सर्कल आपको जो नज़र आ रहे हैं ना, ये सिर्फ <laughs> इसी स्ट्रेस की वजह से है और मुझे यहाँ पर कोई दुख नहीं है, ठीक है, मैं अच्छी लाइफ गुजार रहा हूँ। अच्छा, अभी लास्ट पे जो मोस्टली लोग मुझसे ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लोगों ने मुझे पूछा, बहुत ज़्यादा लोगों ने मेरे से पूछा ये बात, डिग्री वैल्यू कैसी। चाइना के अंदर डिग्री की वैल्यू ही नहीं है, चाइना की डिग्री की कोई पूछता ही नहीं है, चाइना की डिग्री की कोई मुँह ही नहीं लगाता।
और USA की डिग्री को सारे मुँह लगाते हैं। ये बात एक हद तक ठीक है, ये बात सच है कि चाइना की डिग्री की वैल्यू USA की डिग्री की वैल्यू से कम है, लेकिन वो इस लेवल तक कम नहीं है कि आप कुछ चाइना की डिग्री को कोई समझो ही ना यार, ये ऐसा नहीं है। बात कुछ इस तरह है, मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप चाइना में आते हो, आप अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेते हो, अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर आप अच्छी प्रोफाइल के साथ ग्रेजुएट होते हो, अपनी पहचान मतलब कि अपनी पहचान खुद बनानी होती है ना आपने। आप USA में चले जाओ, वहाँ पर स्टडी ना करो, अच्छी यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड में चले जाओ, ठीक है, वहाँ पर स्टडी ना करो और लो जो CGPA लेके वहाँ से ग्रेजुएट हो जाओ, तो कौन आपकी डिग्री लेगा? वो आपसे पूछेंगे यार नॉलेज मैटर करता है, आपने कितनी चीज़ें सीखी हैं, आपने कितनी चीज़ें इंप्रूव की हैं, वो मैटर करता है। डिग्री एक सिर्फ पीस ऑफ पेपर है, ठीक है, वो आप उस पर स्टैम्प होगी ऑक्सफोर्ड की या मेरी यूनिवर्सिटी की, वो मैटर नहीं करती, वो एक हद तक मैटर करती है वो उन लोगों के लिए मैटर करती है जो सिर्फ कागज़ों पे मतलब कि ना यकीन रखते हैं, वो उन लोगों के मैटर नहीं करती जो कि नॉलेज देखते हैं। भाई अभी 2024 चल रहा है, अभी लोग नॉलेज देखते हैं, अब आपको वो डिग्री नहीं देखते कि आप किस जगह से ग्रेजुएट हो, वो देखते हैं कि इस बंदे को आता क्या है। और बाकी मैं आपको सच बात ये बता देता हूँ कि वाकई ये बात ठीक है कि चाइना की डिग्री की वैल्यू थोड़ी सी कम है, वो उन लोगों के लिए कम है जो कि पेपरों पर यकीन करते हैं, डिग्रीज पे मतलब कि ना करते हैं। बाकी एट the and आपका नॉलेज ही आपके काम आता है। तो आपने लाजमी इस बात को ज़हन में रखना है कि आपने चाइना में आओ या आप किसी दूसरी कंट्री में जाओ, मुझे ये मैटर नहीं करता, लेकिन आपको अगर जा रहे हो ना किसी कंट्री में अब्रॉड, तो ज़्यादा चीज़ें सीखो। वो मैटर नहीं करता कि आप चाइना से सीखो या आप किसी और कंट्री से सीखो, मैटर करता है कि आपने कितना ज़्यादा सीखा। यहाँ पर एक बार मेरे ज़हन में आ रही है जो सिद्धू मूसेवाला ने अपने सॉन्ग में लिखी थी कि शायद वो पंजाबी में है मोस्टली, अगर आपको समझ आ ही जाएंगी कि टैलेंट प्लेस ते डिपेंड करे ना, पिंड बैठा बैठा दुनिया नूं शेक करना। आपको समझ आ गई ना कि टैलेंट प्लेस पे मैटर नहीं करता, ठीक है, टैलेंट डिग्री की वैल्यू पे मैटर नहीं करता। टैलेंट आप वो उसने गांव में बैठे ने दुनिया शेक कर दी थी ना, तो यही मैटर करता है ब्रो आपके लिए भी। आप भी एक छोटी यूनिवर्सिटी में आके कुछ ऐसा बड़ा कर सकते हो कि आपका नाम पूरी दुनिया में बन सकता है, ठीक है। तो आपने सेल्फ बिलीव लाजमी रखना कि यार मैं ये काम कर सकता हूँ, ठीक है, मैंने ये कर देना है, मैंने अपनी छोटी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होके अपनी डिग्री कितनी ज़्यादा वैल्यू बनानी है कि लोग मुझे कहेंगे कि वाकई यार ये छोटी यूनिवर्सिटी से आया लेकिन इसकी वैल्यू देखो यार। तो आपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीख सकें, उनका भी फ़ायदा हो और आपका भी फ़ायदा हो, ठीक है। तो इसी के साथ ही करते हैं इस वीडियो को एंड। इंशाल्लाह फिर मिलता हूँ आपको नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।